Hello friends, welcome back to my channel. त्योहारों का सीज़न है तो चलिए बनाते हैं आसान और मुंह में घुलने वाले स्वादिष्ट लड्डू। ये बनेंगे थोड़ी सी मेहनत और घर के थोड़े से सामान से। तो चलिए मेरी किचन में इसके लिए लेना है एक भारी तले का पैन या कढ़ाई। इसमें डालेंगे थ्री फोर्थ कप घी और इस रेसिपी के लिए कोई कटोरी या कप का नाप ले लें और सारा सामान जो है वो इसी से ही हमें डालना है। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ दो कप सूजी, जिसे घी गर्म होने पर इसमें डालना है। और अब लगातार चलाते हुए मध्यम आंच पर सूजी को भून लेना है जब तक सौंधी खुशबू आने लगे और सूजी हल्की सुनहरी हो जाए। दोस्तों, इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो लड्डू बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। और मैंने गैस को ऑफ कर दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ नारियल का बुरादा एक कप, थोड़ा इलायची पाउडर और थोड़ी सी किशमिश जो मैंने धोकर रख ली थी। अब इसे अच्छे से मिक्स करके रख देंगे। और अब तैयारी करते हैं चाशनी बनाने के लिए। इसके लिए एक पैन ले लेना है और इसमें डालनी है डेढ़ कप चीनी और आधी मात्रा में पानी, लगभग पौन कप पानी डाल रही हूँ मैं, और इसे गर्म होने के लिए रख देना है। दोस्तों, मैंने कई बार देखा है हम लोग चाशनी के नाम से डर जाते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए हमें थोड़ी सावधानी रखने की ज़रूरत होती है। पहले तो चीनी मेल्ट होती है और उसके बाद एक पतली सी चिपचिपी सी चाशनी बनती है, लेकिन हमें उससे अगली स्टेज की जब दोनों उंगली और अंगूठे के बीच में हम सिरप को लेते हैं तो एक हल्की सी तार बनने लग जाती है। तो ऐसी एक तार की चाशनी बनानी है और इस एक तार की चाशनी को अब हम डाल देंगे अपनी भुनी हुई सूजी के मिश्रण में और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, काम करते रहने से हम सीख जाते हैं, गलती इंसानों से होती है, तो एक्सपेरिमेंट करने से और काम करने से बिल्कुल भी नहीं डरना चाहिए। और अब ये जो है मिश्रण तैयार है, नीचे गैस ऑफ है और इसे करना है ठंडा तब तक जब तक इसके हम हल्का गर्म रहने तक कि हम इसके लड्डू बांध सकें, और ये थोड़ा गाढ़ा भी हो जाएगा तब तक।
दोस्तों, इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और आपके लड्डू कैसे बने ये ज़रूर बताएं। लड्डू एक ही साइज़ के बने तो मैंने एक स्पून ले लिया है और उसी नाप से ये अच्छे बन जाएंगे। और ये थोड़ी सी सूजी से ढेर सारे लड्डू बन जाते हैं। त्योहारों का सीज़न है तो बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए। और मेरा एक ही कहना है कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, हमें डरना नहीं है, हमें काम करते रहना है। और अगर नहीं भी आता तो हम धीरे-धीरे काम करने में एक्सपर्ट हो जाते हैं और सीख जाते हैं। धन्यवाद अंत तक जुड़े रहने के लिए और आसान सी रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.